ते एस रेट चेंज दा फिक्स्ट मौर्गेज जा वेरीबल मौर्गेज दे उते भी कोई असर पाएगा वेरीबल रेट मौर्गेज इस जिना दे को ले उनाद दा एस ते नाल जड़ा ऑनाले एक यां दो दिन दे विच ज़ा विदने वीक जड़ा बेंकावलो लेट उना नुवी इस ता बेनिफिट मिलेगा क्योंके परजड़े और एड़ी लॉक हो चुके लमेसा में दे लेए उना दी मौर्गेज अमाउंट दे जिराया इस ते काट असर दे खरना मिलेगा उना वास्ते थाड़ी की एड़्वाइस साजड़े इस वेले पोटेंशल ने उना दे कोल की आउप्शन्स ने क्योंके ओ अल्रड़ी स्ट्रगल कर रहे ने हाई मौर्गेज रेट नाल सो जड़े वेरियेबल रेट दे उते होम ओनर्स ने हायर पेमिंट दे रहे ने उना नुँ थोड़ा जा होर वेट करना चाहिए तो जिमें क्यापा कह लिए के बज्यूर्ग होगे और कार्च रहा रहा उसनों जदा नहीं कर रहे उस तिनल पर ओजड़ी वेल था वो पास आउन होएगी सो रियल स्टेट दे हाउसिंग मार्केट नो सारना वड़ा चठका एस चीज ने लगना क्योंकि जदो उना बच्चेयां दे कोल जदो उस है एक चूट है ओके आज जसी गल्बत करांगे जी एस मान जी देनाल साड़े अपने शेर दे विच मॉर्गेज ते रियल स्टेट दे फील्ड विच जाने पच्छाने नाम है जी एस मान जी दा ते आज बैंक ने बैंक आफ कैनड़ा ने व्याजदर विच पॉइंट टू आज दी गल्बात दी नाल होएगी मान साब थाटा बहुत-बहुत स्वागत जी आएनू सासी का रिशी जी ता नो दे ता डे सारे सुनना लेनू मेरे विलों सासी का जी बहुत तानवाद ते साब तो पहले ते दूसों के कैल गरी दी मार्कीट दा हाल के में रहा मई किस त आइस सो ठती कर कैल्गरी देवेच सेल हुए है यह पाप इशले साल दे मकाबले देखिये ता ओदो कती सो चाली कर विके सिके जो बारां को बारां पॉइंट एट परसंट दी जडि ग्रावटा पिशले साल नालों जून टू जून महीं ने देवेच चाहिए है पर इस दे जिए यह दिखना साथ लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि समर या ओएस विले थोड़ी जी जी जडिया चीज़ा फैक्ट कर दिया है समर मार्केट नो वो थोड़ी जी शिफ्ट होई है यह वैदर करके साथ जड़ा मौसम या जहां होर चीज़ा जडिया ने बहुत ज़द ऐफेक्ट की था पर जैसे जलाई दी गल करिये जलाई विच ओल्मोस्ट चौवी देना देविचे साड़े चौवी सो कार कैल्गरी देविच सेल हो चुकिया प्राइज़े जडिया पिछले साल जून नालो एज साल साथ एठ़ परसन जडिया वदी आया शेल अकाठ रह ज रहा प्राइस ते विच वादा होया नंबर ओ सेल्स ते विच ग्रावट होई या ते जिरे जुलाई दे विच भी जडिया उससे तरह ही सेम चीज दिखनों मेल रही है आज जड़ा बैंक रेट दी अनाउसमेंट होई है एदा थोड़ा इनीशियल रियाक्शन असी थोड़ा लेना चाहांगे की वाप रहा चंगा होया के काट होया चंगा जिवे अपा न्यूज बिच सुन रहे सीगे के जिरा बैंक आफ केरना वालोग गरावट कीती जावेगी वाख वाख वाखन दाजे लाए जा रहे सेन पर हर एक प्लैटफर्म ते जिवे अपा के ये मोस्ट ली एही दस्या जा रहे सीगा के इंटरस्ट रेट कटन गे सारी जिरी फिनेंशल मार्केट है जिवे अपा दिखिये बैंकिंग सेक्टर स्टॉक मार्केट सारी उसावनर जस्ट और रेडी हो चुकी सी एस डिक्रीज ली सारे ही लोग रेडी सी सारे एक्सपेक्ट कार रहे सीगे आज जडि बैंक उफ कहरेंडा ने पत्ती सेंट दी द्वारा ओवरनाइट रेट देविच जडिए गरावट कीती है उन्हाने अपने जडिए दस्याया अनॉंसमेंट देविच जवे के जडिए हाउसिंग मार्केट दा प्रेशर है जॉब सेक्टर दा प्रेशर है और होर बहुत सारे जिरे फिनेंशिल एस्पेक्ट या उना नों मत दे नजर और उना दे मताबक इवी दस्या गया कि इफ हैन इन्फलेशन जे डिया ओकटी हुई है और उसनों इसे तरह मंटेन रख्या जा सकदा इंटरस्ट रेट नों हो रकटा के वी एज़ी रेट चेंज़ दी ज़़ी एंटी स्पेशन सीगी थी की लगदा जी के हाॉसिंग मार्कीट दे विच किसे तरह दा कोई इंपक्ट पाएगी किस तरह दा इंपक्ट पाएगी पॉजिट इगिव नेगटेव लांग टर्म ज शौर्टर्म जवें के जदो इंटरस्ट बदा रहे हैं सो जो जै ओस साव ना दिखी देदा ओपॉजिट रिक्षित जड़ा एफेक्ट होना चाहद जदो इंटरस्टृट रेट कटने शुरू होगए तफिनिटली हाउसिंग मार्केट हाउस प्राइजिज़ा बेटर होनी शुरू को जाने किया लेकिन जी आपा एफिलेशन चेड़ि आज़ डेफिनली वरी क्लियर ऐसे वेले के वो सिर्फ एक करांदी प्राइस करके नहीं ओड लिए बहुत सारे होर जड़ फैक्टर ने ऐपेक्ट होंदेनें और जदो इंटर्स रेट भी वदा आ जांदेनें सिर्फ एनीके करांदी प्राइस विच जे इन्फिलेशन वेचे गरावट हो दिया है और बहुत सारी है जिनियां जिनियां के जॉब सेक्टर स्पेशली हो गया ओदे विच भी बहुत ज़्यादा जिरा नकसान क्योंकि प्राइस कट करने बिजनसेस कोशिश करने अड़ अड़ थामात हो और जिरी जॉब सेक्टर दे उते पे स्केल दे उते जिरा बहुत ज़्यादा एफेक्ट होंदा या तो उस सारी हैं चीज जान लेकिन फिर भी जिवें के इंटरस्ट रेट नो जदो कटाया गया सिगा कोविड दे दरान और प्राइसीज बहुत ज़्यादा वादरियां सी गियां बहुत ज़्यादा कर देते सो मैं इस गल्द विच जड़ी बैटर कहूंगा कि उन्हाने इंट्रेस्ट रेट वद आये जरूर सी पर उन्हाने मार्केट क्रेश हों तो पहला जहां बहुत ज़्यादा वड़ा नकसान यहां पाजेनों के ज़्यादा बिजनस इसनों फैक्ट हों तो पहला उन्हाने इसनों कटाऊना शुरू कर देता एक रागूलर रेट वालनों लिवना तो ना शुरू कर देता दो परसंत यहां देट परसंत जिदा कोविड दे दुरान इंट्रेस्ट रेट सी वो एक special circumstances ते विच रेट सी ओ ता कदे नहीं मिल देखनों मिल सकता पर इस ते विच हो एक परसंट दी ग्रावट 2025 तक देखनों मिल सकती ते एस रेट चेंज दा fixed mortgage दा variable mortgage दे उते भी कोई असर पाएगा जहां किस तरह दा पाएगा जीवे के नाम तो ही clear fixed mortgage दा मतलब कैसी तिन साल ली पांच साल ली दो साल ली जहां जिनने भी समेदी ओ fixed mortgage दे ली lock हो को चुके हैं पर हाँ वेरियबल रेट मोर्गेज इस जिना दे को ले उना दे इस ते नाल जड़ा ओना ले एक या दो दिन दे विच जड़ा बैंका वलो लेटर आएगा के जड़ी पेमेंट है ओ तड़ी स्टेट तो कट चुकी है जिना दे मोर्गेज रीन्यूवल ते सी जा ओना ले एक किता जा रहा सिगा होन जे द्वारा ओ बैंका ना गल कर देने यहां बैंका वलों ही ओजड़ा कट इंट्रस्ट रेट आफर कीता जाएगा रीन्यूवल वास्ते वी इस करके जड़ा इस ता दो सेक्टर जड़े आपा कैसा दे रीन्यूवल दे आज़ते है जड़े वेरिय परनों मिलेगा जी ते एक कसी अड़वाइस थाड़ी को लो लेनी चाहांगे सेंस थाड़ा एक्सपीरियंस है जड़े लंबा के जड़े होना करेंटली लोग सोच रहे सान पैसे भी कठे कीते हैं उन्हाने डाउन पेमेट वास्ते कार लैंड बारे सोच रहे ने इस मार्क करना उन्हानों बहुत ही ज़्यादा जिराया इस चीज दे लिए इंपोर्टन चीज है जिन्हों उन्हानों अपने कैलकुलेशन दे विच अपने डिसीजन दे विच देखना चाहिएदा क्योंकि जो बैंक ऑफ कैनेडा कोई वी इनॉंसमेंट कार दिया रेडियो टीवी ह हर चैनल दे उते उसनों बार-बार दिस्या जन्दा दिखाया जन्दा पर बैंक कांदा जिड़ा इंटर्नल रेटा ओदे विच वी बहुत ज़्यादा एफेक्ट देखनों मिल्दा जिमेंगा पाइलना भी गाल किती कि आप आज बैठे रही है कि इंट्रस्ट रेट दोरा जानने हैं या किते वी ता अपनों जादा फाइव येर फिक्स या त्री येर फिक्स मोर्गेज रेट बारे दस्या जन्दा जेड़ा के वेरियेबल नलों काफी काट भी होंदा या हो समय देनाल दिख्या जावेता ता ओ उदा की है कि जदो बैंक आफ कैनेड़ा ने आज जी परसन सी था बैंका किनेड़ा जी जी बैंक आफ कैनेड़ा इसी तरह ही रेट वो दो दी रही ते जी ऐसी पांच साल ली क्योंकि बैंका नों पिछो फिक्स रेट नहीं मिल दा उना दी सिर्फ एक्सपेक्टेशन हों दी है कि ऐसी ता नों गरंटी ली फाइव येर फि कार लेंडियां और उनों एक्सपेक्टेशन कार दों दी है जैवें कि साधे पांच ताक वी रेट चले गया सेगा इसी तरह हूं जदो पहुए बैंक आफ कैनेड़ा रेट पच्ची सेंट करके पच्ची सेंट करके कटा रही है पर बैंका लेंडियां ने कि पांच साल ला होंगे क्योंकि नेक्स जड़ी है सेप्टेंबर दे विचे नॉंसमेंट ना जे ओ दे विचे रेट ड्रॉप हो जाएंदर है जहां जिवें कि क्या जा रहा है एक्सपेक्ट कीता जा रहा है कि बाइड दिसंबर 3.75 यह 4% ताके हो ड्रॉप हो जाएगा ता ओ ओ जड़ी च चीज नूं लेके चलिए कि इन फ्यूचे रहा होना ले समय जिवें कि एक्सपेक्टेड है सारा कुछ एज एक्सपेक्टेड चल दाया ता इंटरस्ट रेट चार यहां 3.75 ताक बैंक ओफ कैनिडा ड्रॉप कर दें दिया तो उस दिन आल अफकोर्स हाउसिग्स प्राइज जड़ियां वदन गिया सो सानू उस लास्ट मिनिट तक वेट करने लोड नहीं है को औरडी बैंका ने जिराया प्राइज इंटरस्ट रेट आ वो कट ऑफर करने शुरू कर जाते हैं सो एन ही कि जिस दिन बैंक ओफ कैनिडा 3.75 ऑफर करेगी ताहीं बैंका जी यह सारे दा सारा डेट का टाउन गया क्योंकि जदो क्लोस तू लास्ट लिमिट ते चले गया सो सिंपल जे पाइज गाल करी जदो मान लो के 3.75 ते बैंक ओफ कैनिडा रेट चले जान दा ताम ही जड़ियां बैंका आयां वो ते साड़े तें तो चार दे विची फाइव यर फेक्स र पर प्राइजी विच डिफरेंस बहुत आजना जे वाके एक परसंट होर इंटरस्ट रेट दे विच ग्रावट आजन दिया तो इस करके आपा इस चीज नू समझीए था बैस्ट टाइम है साथे कर बाइकानली क्योंकि है जे मार्केट वी कंट्रोल दे विच जे आपा कैल जे वही दो है आरे हैं पच्छी सवादे विच का रह जान दाया ते इद्धा लग दाया के सानू जे राया जिद मैं पिछले दो तेन साल ना तो जो वी देखिया के मिनिमम जे डा मिनिमम लुएस्ट मांथ जे जड़ा साल दे एक दो हुंदे ने उनना विच तारंक सो कार विक देने ए नहीं हुंदा के बिलकुली खतम हो जानी मार्गेट सो असानू उस चीज दे विच जित्थे के फिर मुड के यसी मल्टीपल आफ़र्स दे विच जा जाके प्राइस इस नूप पर आफ़र करके कंपीट करके सानू कार खरीदने पैन सानू उस सिचुईशन न करेट करनी चाहिए दिया ना उस सिचुईशन दी वेट करनी चाहिए दिया तो एस करके सानू जे सही प्राइस दे साधी लोड मताबक रीजनेबल कार मिल दा और एस वेले बैंकां काफी एग्रेसिवली रेट जिड़ाया ओन नेगुशिट करके जिड़ देरिया ने सानू उस ता जिड़ाया लहा लेना चाहिए दा अज़े खोर गालमान साथ संदसो के होन जड़े होम ओनर्स आज हैगे आ जिना कोल अपने कार हैगे ने उना दे कोल की आप्शन्स ने क्योंके वो अलरडी स्ट्रगल कर रहे ने हाई मॉर्गेज रेट नाल ते उना कोल होन आप्शन्स की होन गी आ ज़़ों साधी रेट कितने भी सोन रहे हैं कि हजे होर इंटरस्ट रेट दे वेचे कट होन दी एक्सपेक्टेशन है कोई भी फैक्टर जड़ा बैंक ऑफ कैनिड़ा दे डिसीजन नो फैक्ट कर साथा पर जे इसे तरह जो आज दी सती ती इसे तरह नॉर्मल सती चाल दी रही था बैंक ऑफ कैन कि हजे इंटरस्ट रेट दे विच होर गरावट होएगी सो सानू ए नहीं कि आज जैसी न्यूस चुनियार रेट काट गया दे पत्ची सेंट दा करके हजे होर भी जड़ा जदो सानू एक्सपेक्टेशन है उदे लगी सानू वेट करनी चाहे दिया जे वेरियेबल रेट ह जे साथे को फिक्स रेट है ता उसते विच जिराया सानू बैंक नो पुचके कि की नवा रेट सानू आफर करनेगे और किनी पनल्टी जिरिया उसते रेमेनिंग टरमाद विच चार्ज होएगी बहुत ही जदा कॉम्प्लिकेटड कैलकुलेशन बनगीया ने रिन्यूवल म पाइस्ट चीज में कहूंगा के वेट जरूर करनी चाहिए क्योंकि जी होर कट सान्देने बैंक ओफ कैनिना वलो थे ऑनाले समय दे विच बैंक आफ का वलो होर वी काट जे रेट वो आफर कीते जा साक देने सो इसकर किसान नो हाझे जरिया वेट करनी चाहिए क्योच आए होना ले जड़ी सेप्टेंबर या एस साल दी डिसम्बर दी अग्गे जड़ीयां बैंक आफ कैनना दीयां अनॉंस्मेंट सोन गियां उना देले कोई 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 ऐसी क्रिटिकल इन्फरमिशन जड़े बारे मैं तो अड़े कोनों सवाल ना पूछ सके हो मां ते तुसी समय देओ के इंपॉर्टेंट है साड़े आउडियांस वास्ते सुनवाले वास्ते जानना ज़रूरी है ओदे बारे तुसी कोई गल करनी चाहोता है आज दी स्थिती दे बारे मैं ज़रूर मैंशन करनी चाहूंगा कि ऐस वे ले जड़ी यह स्टेट नो लेकि अपा गल करिये तो तिन बहुत ही मेजर फैक्टर ने जड़े इसनों बैंक रेट नो ज़्यादा एफेक्ट करने एफकॉर्स बैंक रेट एफेक्ट करता है पर जिवें के जड़ी नीट सा जड़े होम बायर्स या जड़ी इमिग्रेशन या होर जड़े बहुत सारे फैक्टर सा जड़ा करके करांदी ज़रूरत मिर रही है इंफ्रस्ट्रक्शरों स्पीड ना नहीं वाद रहा बिल्डर्स ने भी लॉट्स जड़ी आए उज़ादा नहीं रिलीस कर दे कोई बिल्डर्स आर्स्ट्रक्शरों तो टू लॉट्स या फाइव लॉट्स से मन्थ है ना वो सारी चीज़ां सानू एफेक्ट कर दियां सानू अपने डिसीजन दे लई दो तिन गल्ना दा बहुत जड़ा ज़रूरी तो और ते त्यान करना पाएगा एस विले के जदो इंट्रस्ट रेट वाद रहा सी ता बैंकां बैंक आफ कैनडा दे रेट तो भी उपर रेट ओफर कारियां सी फेक्शी मोर्गेश दावी इवन उनना दा प्राइम रेट जवे आजे भी आपा गलकार रहा सी होने ब्रेक दे वेच रिशी जी सिक्स बैंक आफ कैनडा दे रेट डिसीजन्स दोनों डिफरंट होने या कुछ उस चीज दे सानू एस विले एस पॉइंट ते क्योंके एनी ज़रूरी के जदो 3.75 बैंक आफ कैनडा दा रेट हो जाएगा ओदो ही सानू मैक्सिमम बैनिफिट मिलना मोर्गेश दे वेज पर यह स जदा वद्या होया बैंक आफ कैनडा दे नालों काफी काट रेट दे होते हैं बैंका ने औरेडी पर्मोशन से लौनिया शुरू कर देती हैं जहां नेक्स्ट मांथ देवेश देखांगे कि उना वलों पर्मोशन लाई जाओगी इचीज देनों कैलकुलेशन चले होना बह इस पेक्ट का रही हैं कि होना ले समेच होर इंटरस्टेट ग्रावट होगी तां इस करके ओ फाइव एर फिक्स मोर्गी जिस्ते जिराया ज्यादा लोवर रेट आफ़र का रही है दूजी चीज जड़ी थे आपा नहीं गलप है मैं थोड़ा जा शॉर्ट फॉर्म दिवे तीरा परसंट जड़ी पॉपॉलेशन आइस कंपेर्ड तो यूएस ता ओदे नाल सान नो जड़ा दो ट्रिलियन असी बिलियन ती जड़ी प्रापर्टिया ओन वाले दसां साल लाँ दे बेच जड़े लोग एजड हो रहे है जड़े लोग एजड हो रहे है जड़े जड़े जड़ेशन ने जनियां खुल की तिया होनो जड़ी वैल थया ओजनले समेध विच दस साल लाँ जड़े प्छले जड़े जड़े लिख भी यूस रिपरोट दे को दें ता मैक्सिमॉम जड़ेशन नो जड़ेशन नो नवी जड़ेशन नो ट्रांसफर होएगी ल आपना इंकम हों दी जड़ा आप आवरी दे काम कर देया आज काल दे बच्चे पड़े लिखिया अच्छियां जॉब्स देया और एड़ी ओ अपनी जड़ी वेल बींगा वेल मंटेंड कर सक देया आज दी जड़ी सिचुएशन हो देविच जी उना दा अपना सारा कोई सही वेल्थ अपने बेसिक नीड्स नू लई यूस कान दी लोड नी वो अगे इन्वेस्ट कान गे सो रियल स्टेट दे हाउसिंग मार्केट नू सारना वड़ा चटका एस चीज ने लगना क्योंकि जदो उना बच्चेयां दे कोल जदो जनरेशन दे कोल वो सिटिंग वेल्थ चानी है जी उना ने वह गे इन्वेस्ट कानी है और ज्यादा दर इन्वेस्ट्मेंट्स देच्च देखि जान दिया जीडि प्र्रॉपरटी इस रियल स्टेट देवीचे कीती गई और होर संस्तावा ने भी उस रिपोर्ट देटे वर करके इशू की था ओ दो ट्रिलियन एटी बिलियन डॉलर तो वाद दी जड़ी प्रॉपर्टी या ओ उना ले इस नेक्स डेकेड देवे जड़ी जड़ी या एक वरकिंग जनरेशन जिम्हें क्या पा कहा लिए क थोड़ा जा जड़ा एफेक्टिवली और हाउसिंग मार्केट नो स्पेशली करके रियर स्टेट नो प्रॉपर्टी वैल्यू नो वर्ल्ड वाइड एस चीज ने यूएस वी इस चीज ना कंसर्ण ना के इस चीज नो किद्दा कंट्रोल कीता जावे पर इस सार नो जड़ एफेक्ट करेगी और हो ना ले लॉंग रान देविच रियर स्टेट मार्केट नो बहुत सारे लोग कहें थे याजी सानो कॉंडो नहीं लेना चाहिए दाओ ते स्ट्रेटा दी मार पें दी है कि ये गाल सची है कि स्ट्रेटा वादू बोज होंदा बजाए कि दूजा कर ले आ जाए एक बहुत ही डिसकस करने वाला टॉपिक है पर इन शॉर्ट फॉर्म क्योंकि बहुत इंपॉर्टन है जदो भी यसी मैं बार बर ताटी प्रोग्राम ते होना एक को गाल कर दा कि अपनी जरूरत मताबक कर लेना चाहिए जरूरत मताबक कर लेना चाहिए अपने सीवरेज, सिटी, वाटर, ड्रेनेज, इंशॉरंस, बहुत सारी यां चीज जाजेनिया यां औरेडी स्ट्रेटा फीस दे विच एक कॉंपेटिट प्राइस दे विच इंकलूड होन दिया ओके सो एन ही के असी जे हयार स्केर फीट दा कार ले लिया ते उदे विच स स्ट्रेटा फीस दे विच सानू कोई खर्च नी पैसे अजी सिंगल फैमली होम लेने डूपलेक्स लेने नो स्ट्रेटा फीस और कोई वी कार लेने तो सानू फायर इंशूरंस अपने कार ली लेनी पें दी जड़ी ओर अरडी मोस्ट अफ कॉंडो फीस दे विच पैर या जरी के वी तो प्या डालर उस फीस दा हिस्सा हों दिया पर उस दिन आली जरी इंशूरंस आजिसी इंडिवीजुली अपने ली लेने आ वर्सिस पूरे यूनिट ली लेने लेना तो एक एक अप्स्ट्रा बोजा एक मित्या एक चूट है ओके लेकिन कॉंडो दे जड़ी रिजर्व फंड स्टडी हों दिया कॉंडो इसे कॉंप्लिटली डिफरेंट सेक्टर है लेकिन वो कोई वेस्टेज ओफ मनी नी है और कोई यूजलेस मनी नी है कि तुसी मनी बस उन्हों सेव कर लोंगे जी जी मैं आट सो स्केर फीट दा कॉंडो दी बजाए आट चीज़ां वकरी कांपनी नों पे कर साथा था असी किसे भी अपने फैमली यहां फ्रेंड देखो लों जेड़ा यूटिल्टी दा बिल उनना दा मन्तली देखके चेक कर सक देयां कॉंपेर्ट जेड़े ओवरॉल एक्सपैंसे सा प्रॉपटी टेक्स वी कुछ जड़ा कॉ कॉंडो मैनेज़मेंट और कॉंडो यूनिट वह बैटर नहीं हो इससे करके सी जदो कॉंडो दी डील लेख देयां वह से कंडिशन लेख देयां के कॉंडो डॉक्स टू बी रिवीवड राइड़ा के बहुत ही अपनी के मिनुटी देले मैं एक गाला कैनों नहीं चेज़ कोंडो डॉक रिवीव था ठीक ही है ठीक नहीं है कॉंडो दे लई सार नहीं इंपोर्टन चीज है कि उस्ते विच किने रिजर्व फंड ने और उनले फ्यूचर चोड़ी कीडिनी के मेंटेनेस एक्सपेक्टेड है जी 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 बहुत ही डिटेल रिपोर्ट हुंदी है उस जरूर देखनी चाहिए जरूर देखनी चाहिए तो इस पैशलिस्ट होंदे उनना कंसल्ट करके उनना नू रविईू जरूर करना चाहिए तो ही कॉंडो दी प्राइज नो सेट कर देने ना के जस्टेक बील्डिंग या स्केर फिट कॉंडो दे अपनी मेज़ लेसा थ पर इस नोट जस्ट अविस्टिज अफ मनी फॉर शूर तेहून प्राइम रेट आजदा जड़ा बैंक वे आजदा कर जूगा तो प्राइम रेट किना हो जाएगा जी जी बहुत बहुत शुक्रिया थोड़ा बहुत बहुत तानवात है अपना कॉंटेक्ट इन्फरमेशन दे दो जी 587777000 मेरा नमबर है जी सेवन वेस्ट विंड क्रेसेंट नॉर्फ इस जूनिट 301 तो असी काम कर दे साड़ा ओफिसा उत्थे विया के बहुत शुक्रिया थोड़ा मान साथ थेंक यू वेरी मची थेंक यू रिशी जी